अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल हाजिर है आपकी खिदमत में हमारे चैनल पर बिलियन डॉलर i-Tech एक दूसरे वीडियो के साथ। अगर आप हमारा पुराना वीडियो देख चुके हैं जो कि कोर टेक्नोलॉजी के बारे में है, तो आप यकीनन क्यूरियस होंगे मज़ीद hyperthreading के बारे में जानने के लिए। तो आइए शुरू करते हैं। hyperthreading एक टेक्नोलॉजी है जो एक physical कोर को दो logical cores में कन्वर्ट करती है और hyperthreading operating system को अलाउ करती है दो threads एक टाइम में ऑलमोस्ट प्रोसेस करने के लिए। hyperthreading पहली बार पेंटियम 4 डेस्कटॉप सीपीयूज और ज़ियोन प्रोसेसर पर इंट्रोड्यूस हुआ। hyperthreading एक बहुत ही कूल फीचर है जो प्रोसेसर्स पर लोड शेयर करने में काफी मददगार होती है। hyperthreading में एक single CPU core operating system को दो कोर्स की तरह रिप्रेजेंट होती है, जिससे operating system दो काम उन दो logical cores पर इस तरह परफॉर्म करती है कि जैसे वो दो physical cores पर परफॉर्म कर रही हो। मिसाल के तौर पर तसव्वुर कीजिए एक पिज़्ज़ा ओवन को एज अ प्रोसेसर और एक पिज़्ज़ा बनाने वाले को एज अ थ्रेड या प्रोसेस। अगर पहला पिज़्ज़ा दूसरा पिज़्ज़ा पहुंचने से पहले तैयार होकर प्रोसेस होती है तो पिज़्ज़ा ओवन कुछ नहीं करते हुए इंतज़ार कर रही होती है। अगर हम एक दूसरा पिज़्ज़ा बनाने वाला हायर करें, it means अगर पहला पिज़्ज़ा तैयार होते ही दूसरा पिज़्ज़ा ऑलरेडी तैयार है, क्यूड अप है लाइन में, तो जैसे ही पहला पिज़्ज़ा प्रोसेस होता है हम दूसरे पिज़्ज़े को ओवन में रखते हैं, जिससे टाइम ज़ाया ना होते हुए बेटर मल्टीटास्किंग और बेटर परफॉर्मेंस मिलती है। ये hyperthreading की एक बहुत ही अच्छी मिसाल थी। तो दोस्तों, मुख्तसरन hyperthreading दो threads को एक कोर पर ऑलमोस्ट एक ही टाइम में एग्जीक्यूट करने की सलाहियत रखती है। सिंगल सीपीयू कोर दो कामों पर इस तरह स्विच हो रही होती है जैसे कि वो ये दो काम दो physical कोर पर परफॉर्म कर रही हो। सो दोस्तों, hyperthreading बुनियादी तौर पर सीपीयू कोर्स पर ऑपरेशंस का फ्लो बरकरार रखता है। hyperthreading के फ़ायदे कुछ कंप्यूटर टास्क पे ज़्यादा होती है, फॉर एग्जांपल हैवी मल्टीटास्किंग, जहाँ पे एक प्रोसेसर लाइट वेट प्रोसेस को हैंडल कर रही होती है जिसमें एंटीवायरस और म्यूजिक प्लेबैक, एंड दूसरी प्रोसेसर हैवी सॉफ्टवेयर पर फोकस कर रही होती है। Number two, three D rendering. Number three, file compression. Number four जो कि सबसे ज़्यादा है, वीडियो एडिटिंग। ओवरऑल hyperthreading का सबसे ज़्यादा फायदा सीपीयू को ऑलवेज बिजी रखना। चलिए दोस्तों कंक्लूजन की तरफ। hyperthreading की मिसाल physical कोर्स को डबल करने की नहीं बल्कि smart scheduling on physical cores पर होती है। फॉर एग्जांपल डिफरेंट ऑपरेशंस या एप्लीकेशन से जो threads प्रोसेस होते हैं प्रोसेसर की तरफ, इन्हें डिवाइड करके स्मार्ट स्केड्यूलिंग के जरिए प्रोसेस से प्रोसेस करना होता है as fast as possible. Hyperthreading की मेन खसूसियात, अगर आप मीडिया एडिटिंग या हैवी मल्टीटास्किंग में इन्वॉल्व हो तो मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आप हाइपर थ्रेडेड प्रोसेसर्स खरीदें।
इस वीडियो के इंग्लिश वर्जन को देखने के लिए प्लीज़ यहाँ क्लिक करें और इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो की फुल आर्टिकल पढ़ने के लिए हमारे वेबसाइट पर लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसको क्लिक कर सकते हैं और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।